हेलो दोस्तों, आज हम आपसे शेयर करेंगे बहुत ही टेस्टी anda curry या फिर आप इसे egg lababdar भी कह सकते हो। खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बनाना भी बहुत आसान है। इसे मैंने आज थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनाया है जो आपको बहुत पसंद आएगा। तो रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपको ये anda curry banane ka tarika बहुत पसंद आएगा। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने गैस स्टोव पे कढ़ाई रख दी है जिसमें हम दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल की मात्रा आप कम भी कर सकते हो। और जब ऑयल गर्म हो जाए उसके बाद में हम ये कुछ खड़े मसाले डालेंगे जिसमें जीरा है, काली मिर्च है, लौंग है, दालचीनी है, हरी इलायची है और एक चक्रफूल है। इसमें से जो आपको खड़ा मसाला पसंद ना हो उसे स्किप कर देना। अब हम यहाँ पर डालेंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। यहाँ पर हम गैस के आंच को मध्यम रखेंगे। तो यहाँ पर प्याज फ्राई हो रहा है, तब तक हम अगली तैयारी कर लेते हैं। और यहाँ पर हमने एक मिक्सी जार लिया है जिसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। उसके बाद में डालेंगे दो इंच अदरक का टुकड़ा, साथ में डालेंगे एक हरी मिर्च, सात से आठ लहसुन की कली डालेंगे। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा हरे धनिया की पत्ती डाल रही हूँ, आप चाहो तो बाद में भी डाल सकते हो। जार का ढक्कन लगाएंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने पेस्ट बना लिया है। तो चलिए अगली तैयारी करते हैं। इतनी देर में हमारे जो प्याज है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर में आ गए हैं। तो प्याज को इस तरीके से फ्राई कर लेना है। अब हम यहाँ पे डालेंगे आधी टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे ताकि ये मिर्च जले नहीं। अब हम यहाँ पर डालेंगे पेस्ट जो हमने अभी बनाया है और साथ में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक या फिर आप आधी टेबल स्पून नमक डाल दीजिएगा। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे और अच्छे से मिलाने के बाद में हम इसे ढक कर दो तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पे पका लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे ढक देते हैं। दो तीन मिनट के बाद में हम ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए ये जो हमारा पेस्ट था वो अच्छे से पकने लग गया है, ऑयल सेपरेट होने लग गया है। तो इस तरीके से चम्मच से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में हम यहाँ पर ये पिसे हुए मसाले डालेंगे जिसमें आधी टेबल स्पून लाल मिर्च है, आधी टेबल स्पून हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर है। तो यहाँ पर आप मिर्च मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और अब हम यहाँ पर डालेंगे एक कप पानी। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी डाला है। सारे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में हम यहाँ पर इसे ढक देंगे। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को मध्यम रखेंगे। तो चलिए अगली तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने पाँच स्टील की कटोरी ली है जिसमें हम दो से तीन बूंद ऑयल की डालेंगे और ऑयल डालने के बाद में हम इसे कटोरी में इस तरीके से फैला लेंगे।
तो इस तरीके से पूरी कटोरी में अच्छे से ऑयल लगाना है। ऑयल लगाने के बाद में हम इन कटोरी में अंडा फोड़ कर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने पाँच कटोरी ली है, इसलिए मैं पाँच अंडे फोड़ कर डाल रही हूँ। तो इस तरीके से पांचों कटोरी में अंडा फोड़ कर डाल देना है। अब मैं यहाँ पर एक से दो पिंच नमक स्प्रिंकल कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा एक या दो पिंच। साथ में लाल मिर्च का पाउडर भी स्प्रिंकल कर देंगे और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया है। ये देखिए, तो पांचों कटोरी को अब मैं यहाँ पर एक स्टील की छलनी के ऊपर रख रही हूँ। तो इस तरीके से आपको अंडा फोड़ कर कटोरी में डाल के तैयार कर लेना है। अब हम यहाँ पर इसे कढ़ाई के ऊपर रख देंगे और यहाँ पर हम गैस के आंच को मध्यम रखेंगे और अब हम इसे अच्छी तरीके से ढक देंगे किसी भी बर्तन या ढक्कन से और आठ से दस मिनट के लिए मीडियम आंच पे पकाना है। आठ दस मिनट के बाद में हम ढक्कन हटाएंगे और इस तरीके से आपको चम्मच से चेक करना है। ये यहाँ पर मुझे थिक लग रहा है, कड़क लग रहा है, इसका मतलब है यहाँ पर अंडा अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसे कपड़े से पकड़कर बाहर निकाल लेंगे। और एक बात को ध्यान रखना है, अंडे को स्टीम में पकाते समय अगर आपको यहाँ पर मसाले में पानी कम लग रहा हो तो आप ज़रूर डाल दीजिएगा, लेकिन मसाले को जलाना नहीं है। अब हम यहाँ पे आधे टेबल स्पून कसूरी मेथी और आधी टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। साथ में हम यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून फ्रेश मलाई डालेंगे। तो यहाँ पर आप मलाई की जगह क्रीम भी डाल सकते हो। और यहाँ पर हम दो से तीन मिनट के लिए गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर हम मलाई को मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर हमने अच्छे से मिला लिया है मलाई को। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक या फिर आधा गिलास गर्म पानी डालेंगे, कुनकुना गर्म पानी डालना है। चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में हम इस ग्रेवी को अच्छे से उबलने देंगे। और दूसरी तरफ जो हमने अंडा ठंडा होने के लिए रखा था वो हल्का सा ठंडा हो गया है और इस तरीके से चम्मच को घुमाते हुए हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है क्योंकि हमने कटोरी में अच्छे से ऑयल लगाया था। तो आप जब भी इसे बनाओ कटोरी में ऑयल अच्छे से लगाना, जिसकी वजह से ये चिपकेगा नहीं। तो इस तरीके से हम सारे अंडे को निकाल लेंगे और इधर हमारी ये जो ग्रेवी है वो अच्छे से उबल गई है। इसे मैंने तीन चार मिनट के लिए अच्छे से उबाल लिया था और अब हम यहाँ पर डाल देंगे अंडा। आप इस रेसिपी को egg lababdar भी कह सकते हो, ये सेम वैसी ही है। egg lababdar में हम डायरेक्ट ग्रेवी में फोड़कर अंडा डालते हैं। यहाँ पर हमने इसे अलग से पकाया है और अब हम इसे ढककर ग्रेवी के साथ में तीन चार मिनट के लिए पका लेंगे। तीन चार मिनट के बाद में हम ढक्कन हटाएंगे और यहाँ पर हम लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो यहाँ पर हमारी बहुत ही टेस्टी anda curry या फिर egg lababdar भी बोल सकते हो बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो आप लोग भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे टेस्टी रेसिपी के साथ।